हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे इस चैनल AJ Medicines में मेरा नाम है अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नई वीडियो के साथ फिर साजर हूँ आज हम बात करेंगे DevCode 6MG Tablet की DevCode 6MG Tablet के मैं आपको Use, Dose, Benefit, Side Effect सब कुछ बताऊंगा आप बने रही है इस चैनल पर अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो कर लो लाइक चैनल को कर लो सब्सक्राइब क्यूंकि दोस्तों मैं हमेशा Medicine से Related वीडियो इस चैनल पर अ हो जाए तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं DevCode 6MG Tablet एक इस्टिरोइड नामक दवाओं के सम्हू से सम्मंदित दवा है जिसका इस्तेमाल मुख्य रोप से गठिया रोग जैसी प्रॉब्लम में इसे यूज किया आता है इसके अलावा और भी कई प्र वीडियो में फिलहाल में आपको दिखाता हूं इसकी पैकिजिंग आप स्क्रीन पर देख रहे होगे डेफकोट 6MG Tablet ये एक पत्ते में 10 टैबलेट होती है और इस एक पत्ते का जो प्राइज है वह है लगबग 124 रुपे यानि 124 रुपीज अली कंपनी इसे बनाती है मे दिन में एक टैबलेट लेनी होती है तो आप एक समय बना लीजिए आप रात को एक समय बनाने तो ज्यादा अच्छा होगा रात में आप खाना खाने के बाद एक टैबलेट ले इसी तरीके से से continue यूज करना जब तक डॉक्टर आपको बताते हैं कई बार डॉक्टर दो ब पूरा देखिएगा क्योंकि जो भी दवा हम यूज करना चाहते हैं उसके side effect हमें मालूम होनी चाहिए साथ-साथ उसकी पूरी जानकारी भी होनी चाहिए और अगर आपका कोई सवाल हो मुझसे तो आप comment box में लिखके पूछ सकते हो हो सकता reply करने में देर ही हो जाए लेकि सब्सक्राइब हो फिसका इसका इस्तेमाल अपनी मर्जी से नहीं करना चाहिए.%15 साल से कम उमर के बच्चों के onion टैbles Nich इनने ना धे और जो महिला प्रेगनेंट हो वो भी इसका इस्तेमाल अपनी वर्जी से ना करें? या फिर जो महिला अपने बच्चेको इस्तनपान कराती वो भी इस्टेविलेंट का इस्तेमाल अपनी मर्जी से ना करें. अगर यह लोग यूज restrictive कर जाते हैं तो पहले डॉक्टर की सला लें उसके बाद इस्तेमाल करें या फिर अगर डॉक्टर होने देतें तो इस्तेमाल कर सकते हैं चलिए अब मैं आपको बताता हूं इससे होने वाले बेनिफिट्स दोस्तों किसी को गठिया रोग हो काफी समय से वह परहसान हो सारे चाहूंगा आप इस दवा का इस्तेमाल करना सुरू करोगे जब तो आपकी ये सारी प्रॉब्लम धीरे धीरे ठीक होने लगीगी या फिर किसी को चर्म रोग हो यानि कि सुराइसिस की प्रॉब्लम हो एकजीमा की प्रॉब्लम हो दाद हो फंग इंफेक्शन किसी तरीकी का इ हो उसमें बहुआ जयादा ते अगर से इसे इस्तेमाल किया गया या पिर किसी को आंखों से जुड़ी परेसानी हों आंखों से जुड़ी परेसानी हो भी ठीक कर देता है और कई बार कैंसर के एलाज के लिए उसकी वाटा है तो यह नहीं के benefits चलिए अब मैं आपको बताता हूं इससे होने वाले side effect दोस्तों tablet लेने के बाद अगर आपको आँखों से जुड़ी ज्यादा परेसानी होने लगे तो समझ दीजे आपको यह सोट नहीं हो रहा या फिर आपको बहुत ज्यादा भूक लगने लगे तो भी आप समझ सकते ह कि आपको यह सोट नहीं हो रहा और अगर आपको बार-बार पिसाब आने लगे तो भी आप समझ सकते हो कि आपको यह सोट नहीं हो रहा है दोस्तों मैं आपको बता दू जब कोई दवा सोट नहीं हो दी तो रंध हमें डॉक्टर से मिलना चीए और कोई भी दवा यूज कर